मुकेश अंबानी नंबर वन, फिर भी रिलायंस इंडस्ट्रीज नहीं टॉप पर। बताएँगे आपको कि कौन है Asia की पाँच सबसे बड़ी कंपनियाँ। Asia का सबसे अमीर आदमी बनने की जंग पिछले कुछ सालों से रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी और अडानी ग्रुप के मुखिया गौतम अडानी के बीच चलती रहती है। गौतम अडानी ने इस साल की शुरुआत में कुछ समय के लिए मुकेश अंबानी को पछाड़कर Asia में सबसे अमीर आदमी होने का तमगा हासिल कर लिया था। हालाँकि ब्लूमबर्ग बिलेनियर इंडेक्स के अनुसार अब मुकेश अंबानी 111 अरब डॉलर की नेटवर्थ के साथ दुनिया में ग्यारहवें और Asia के सबसे अमीर आदमी हैं। उधर गौतम अडानी की नेटवर्थ फिलहाल 105 अरब डॉलर है। इस व्यक्तिगत सफलता के बावजूद रिलायंस इंडस्ट्रीज Asia की टॉप पाँच कंपनियों में भी नहीं आती है। आइए आपको इन दिग्गज कंपनियों के बारे में जानकारी देते हैं। रिलायंस इंडस्ट्रीज Asia में छहवें नंबर की कंपनी है। कंपनी का मार्केट कैप करीब दो अरब डॉलर है। शुक्रवार शाम को एनएसई पर रिलायंस इंडस्ट्रीज का शेयर पचास रुपए से ज्यादा उछलकर दो हजार नौ सौ अड़तालीस पॉइंट साठ रुपए पर बंद हुआ था। पिछले एक साल में कंपनी का स्टॉक पंद्रह फीसदी से ज्यादा उछला है। कंपनी का मार्केट कैप दो सौ तैंतीस पॉइंट इकसठ अरब डॉलर यानी उन्नीस पॉइंट सत्तानवे ट्रिलियन रुपए है। यह दुनिया की छियालीसवीं सबसे मूल्यवान कंपनी बनी हुई है। हाल ही में कंपनी ने लगातार 21वें साल फॉर्च्यून ग्लोबल 500 लिस्ट में जगह बनाई थी। Taiwan semiconductor manufacturing company Asia की सबसे मूल्यवान कंपनी ताइवान टीएसएमसी है। इसका मार्केट कैप 646 अरब डॉलर यानी करीब चौवन लाख करोड़ रुपए है। कंपनी के फाउंडर चेयरमैन एवं सीईओ मॉरिस चांग है। कंपनी में तिहत्तर हजार से ज्यादा कर्मचारी काम करते हैं और इसका रेवेन्यू साल 2023 में इकहत्तर अरब डॉलर से ज्यादा रहा था। टेंसेंट होल्डिंग्स चीन की टेंसेंट होल्डिंग्स लिमिटेड Asia में दूसरे नंबर पर है। गेमिंग सेक्टर में बिजनेस करने वाले इस कंपनी का मार्केट कैप 421 बिलियन डॉलर है। इसे दुनिया की सबसे बड़ी गेमिंग कंपनी भी माना जाता है। इसके चेयरमैन एवं सीईओ पोनी मा है। कंपनी में एक लाख से ज्यादा कर्मचारी हैं और इसका रेवेन्यू साल 2023 में छियासी अरब डॉलर था। सैमसंग ग्रुप दक्षिण कोरिया की सैमसंग भी Asia की सबसे अमीर कंपनियों में शामिल है। यह कंपनी टीवी, फोन और लैपटॉप जैसे इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस बनाती है। इस कंपनी का मार्केट कैप करीब तीन सौ चौवन बिलियन डॉलर है। इसके चेयरमैन ली जे योंग हैं। Industrial and commercial bank of China ICBC Asia की चौथी सबसे बड़ी कंपनी है। चीन के इस सबसे बड़े बैंक की स्थापना बीजिंग में उन्नीस सौ चौरासी में हुई थी। बैंक का मार्केट कैप दो सौ उनहत्तर बिलियन डॉलर है। आईसीबीसी के चेयरमैन एवं प्रेसिडेंट लियाओ लिन है। बैंक का रेवेन्यू 105 अरब डॉलर से भी ज्यादा है। क्वेइचाओ माओताई चीन की यह कंपनी शराब बिजनेस से जुड़ी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी। इस कंपनी की शराब चीन के अलावा अन्य देशों में भी फेमस है। कंपनी का मार्केट कैप दो सौ इक्यावन अरब डॉलर है। ऐसे ही और Uchit Facts जानने के लिए हमें सब्सक्राइब करें। बाय बाय, राम राम, नमस्ते।